Hey guys, welcome to my channel Textbook. So आज का जो हमारा टॉपिक है वो है psychology and other disciplines. So other disciplines का क्या मतलब है कि जो दूसरे सब्जेक्ट्स हैं, दूसरे फील्ड्स हैं, उनका psychology से क्या रिलेशन है, ठीक है। सो, uh, सबसे पहले तो psychology uh, एक ऐसा सब्जेक्ट है, आपको पता ही है, जो माइंड और बिहेवियर को स्टडी करता है, ठीक है, और ये ह्यूमन से रिलेटेड है। इसलिए कोई भी ऐसा सब्जेक्ट जो ह्यूमन से रिलेटेड है, कोई भी ऐसा डिसिप्लिन जो ह्यूमन से रिलेटेड है, वो psychology से भी रिलेटेड है, ठीक है। उसमें psychology का यूज़ होता है और psychology में उन चीज़ों का यूज़ होता है, तो ये आपस में को रिलेटेड हैं एक दूसरे से, ठीक है। सो, यहीं से इंटरडिसिप्लिनरी जो है वो अप्रोच निकलती है in the field of psychology. So interdisciplinary क्या है? इंटरडिसिप्लिनरी है मतलब ये सारे डिसिप्लिन का मिक्सअप है और सारे डिसिप्लिन से कुछ कुछ चीज़ें ली जाती हैं। जैसे हर डिसिप्लिन में psychology का यूज़ किया जाता है। क्यों किया जाता है psychology का यूज़? ह्यूमन के बिहेवियर को और उसके माइंड के फंक्शंस को, उसके बॉडी के फंक्शंस को, इन सभी चीज़ों को स्टडी करने के लिए, ठीक है। सो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं दूसरे डिसिप्लिन्स को। सो, सबसे पहले है Neurology. सो Neurology क्या होता है? ये रिलेटेड टू ब्रेन है। जो न्यूरॉन्स होते हैं ब्रेन में, उनके बारे में स्टडी किया जाता है, ठीक है। तो इसका तो एक डायरेक्ट ही लिंक है। जो psychology की थ्योरी निकालते हैं तो उन लोगों को हम न्यूरोलॉजिस्ट भी बोलते हैं। तो Neurology का तो एक डायरेक्ट ही लिंक है इससे, क्योंकि ये रिलेटेड टू ब्रेन है, ब्रेन के फंक्शंस की स्टडी करता है और आ, हमारी psychology का एक बहुत बड़ा पार्ट है ये। तो psychology ने न्यूरोल Neurology से बहुत ज़्यादा ही आ, एक तरीके से पूरा फील्ड ऑफ स्टडी लिया हुआ है, जिसमें ब्रेन की और माइंड की स्टडी करता है, ठीक है। द नेक्स्ट है हमारा फिजियोलॉजी। सो फिजियोलॉजी क्या होता है? जब हम किसी के बॉडी के फंक्शंस की स्टडी करते हैं, फिजिकल फीचर्स को स्टडी करते हैं, ठीक है। तो जैसे हम डेवलपमेंटल psychology पढ़ते हैं ना, किसी के छोटे से लेकर बड़े होने तक जो डेवलप करता है उसके स्टेजेस के बारे में हम पढ़ते हैं, साइकोसोशल स्टेजेस होती हैं और जितनी अलग अलग थ्योरीज हैं स्टेजेस को लेकर, पियाजे की है, एरिक्सन की है, तो उसमें हम डेवलपमेंटल स्टेजेस पढ़ रहे हैं अगर, तो हम उसमें फिजियोलॉजी भी तो इंक्लूड कर रहे हैं ना, ठीक है। तो जैसे अगर हम किसी के बड़े होने की बात कर रहे हैं, हर स्टेज से दो साल फिर चार साल, तो उसके मेंटल प्रोसेसेस और बिहेवियर उसमें स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। बट अगर हम सिर्फ मेंटल प्रोसेस की बात करें तो वो इनकम्प्लीट हो जाएगा। जब हम डेवलपमेंट की बात करते हैं तो उसमें उसके बॉडी की डेवलपमेंट, उसके फिजिक की डेवलपमेंट, उसके अकॉर्डिंग मैच्योरिटी की डेवलपमेंट, उसके अकॉर्डिंग बिहेवियर के डेवलपमेंट की बात करते हैं। तो ये सब आपस में रिलेटेड हैं एक दूसरे से। तो Psychology में जब हम किसी के लाइफ स्पैन की बात करते हैं, किसी के स्टेजेस और डेवलपमेंट की बात करते हैं, छोटे से बड़े होने तक की, तो उसमें हम फिजियोलॉजी इंक्लूड करके चलते हैं, ठीक है। तो Psychology भी जब सॉरी फिजियोलॉजी भी जब बच्चे पढ़ते हैं तो उसमें वो उसकी Psychology भी तो लेकर चलते हैं कि कोई जब बड़ा होता है तो उसकी बॉडी में जो चेंजेस आते हैं साइकोलॉजिकली, तो उसका क्या इफ़ेक्ट है। तो ये आपस में कोरिलेटेड हो गए, है ना। देन हमारा नेक्स्ट है बायोलॉजी। तो इसमें क्या है कि ह्यूमन के ब्रेन के फंक्शंस के साथ साथ आप बॉडी के फंक्शंस भी पढ़ोगे, बायोलॉजिकल फंक्शंस भी पढ़ोगे जो आपकी बॉडी के अंदर होते हैं, जैसे हार्मोनल चेंजेस होते हैं, उनकी वजह से हमारे बिहेवियर में चेंजेस आते हैं, है ना। और मूड स्विंग्स में और एडोलेसेंस में पढ़ेंगे, मूड पर स्विंग होता है, कभी हैप्पी तो कभी सैड, ऐसे हो जाते हैं लोग। वो किस लिए? क्योंकि हार्मोन्स में चेंजेस आ रहे हैं। अब हार्मोन्स में चेंजेस किस स्टडी से रिलेटेड हो गया? ये बायोलॉजी से रिलेटेड हो गया। तो बायोलॉजी और जो Psychology भी आपस में इस तरीके से को रिलेटेड है, क्योंकि आपकी बॉडी में जो प्रोसेसेस होते हैं उसका इफ़ेक्ट हम फिर बिहेवियर में पढ़ते हैं, और हम आ, कई बार बिहेवियर के अंदर जो चेंजेस आ रहे हैं उसका रीज़न बायोलॉजी में ढूंढने की कोशिश करते हैं, ठीक है। देन नेक्स्ट हमारा है कंप्यूटर साइंस। तो कंप्यूटर साइंस में क्या है, यहाँ पे कंप्यूटर्स का यूज़ हो रहा है, ठीक है। आजकल सारी थ्योरीज और सब चीज़ें कंप्यूटर पे हो रही हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो बन रहा है, आपको पता होगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जिसमें हम कंप्यूटर को भी ह्यूमन की तरह बिहेव करना सिखा रहे हैं। तो अब कंप्यूटर जो है वो टोटली ह्यूमन बेस्ड होने लग गया है, ठीक है। सो कंप्यूटर साइंस में जो computer technology, hardware, software develop करते हैं, वो Psychology आपकी जान के कि एक अगर कोई कंप्यूटर यूज़र है तो उसको कंप्यूटर यूज़ करने के लिए कितनी ज़्यादा कंफर्टेबल होनी चाहिए चीज़ें, वो सब पहले स्टडी करते हैं। फिर किस तरह के फ़ीचर्स होने चाहिए आपके फ़ोन में आ, या किसी भी चीज़ में जो आपके कंप्यूटर से रिलेटेड है, तो वो सब आपकी पहले Psychology स्टडी करी जाती है कि कस्टमर को क्या चीज़ अच्छी लगेगी, आ, उस तरह से वो कंप्यूटर साइंस का यूज़ करता है। तो और ठीक है। देन दूसरा Psychology में भी कंप्यूटर साइंस यूज़ होती है, क्योंकि हमने ये आगे पढ़ा है और पढ़ेंगे भी कि कंप्यूटर से हमने ब्रेन के फंक्शन के बारे में बात करी होगी कभी, तो उसमें ये बोला था कि ब्रेन का जो फंक्शन है वो कंप्यूटर के फंक्शन की तरह होता है। जैसे मेमोरी होती है तो पहले इंफॉर्मेशन रिसीव करता है, फिर ट्रांसफॉर्म करता है, फिर रिट्राइव करता है, स्टोर करता है। तो ये सब टर्मिनोलॉजी हमने कहाँ से उठाई है? कंप्यूटर साइंस से उठाई है। तो बहुत ज़्यादा रिलेशन है और सारी चीज़ें आजकल कंप्यूटर पे होती हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा यूज़ है कंप्यूटर का Psychology में और Psychology में कंप्यूटर का, ठीक है। देन हमारा नेक्स्ट डिसिप्लिन जो है वो है Anthropology. तो Anthropology में क्या होता है, यहाँ पे सोशल बिहेवियर की बात होती है।
इसमें हम सोशल ग्रुप्स के बारे में पढ़ते हैं, लोगों के सोशल बिहेवियर के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। सो एक्चुअली सोशल बिहेवियर के बारे में पढ़ा जाता है और कौन कहाँ पे किस तरह के ग्रुप्स होते हैं सोसाइटी में और कहाँ पे किस तरह के लोग uh, किस तरह बिहेव करते हैं, ठीक है। तो Anthropology मतलब study of different places, people living at different places है। तो यहाँ पे हम ह्यूमंस की ही स्टडी कर रहे हैं in relation to different places. तो ह्यूमंस की स्टडी में तो psychology आ ही जाएगा, ठीक है। और वो वहाँ पे रहते हैं तो उनका बिहेवियर किस तरह का है, किस रीज़न से है, तो उसमें अलग अलग रीजंस में से एक psychology भी हो सकता है। तो इसलिए Anthropology जो है डायरेक्टली psychology से ही अपना बेस लेकर चलता है, ठीक है। Then next जो है वो है Sociology. तो ये स्टडी ऑफ सोशल ग्रुप्स है। सो, इसमें हम सोशल ग्रुप्स के बारे में पढ़ते हैं, सोशल इंटरेक्शंस के बारे में पढ़ते हैं कि आपस में किस तरह बातचीत करी जाती है, लोग आपस में कैसे इंटरेक्ट करते हैं, किसी के एक्शन का लोगों पे क्या रिएक्शन होता है, ठीक है, फ्रेंडशिप ग्रुप्स कैसे बनते हैं। तो सोशल ग्रुप्स के बारे में, सोशल इंटरेक्शंस के बारे में पढ़ रहे हैं, सोसाइटी के बारे में पढ़ रहे हैं। तो सोशली में, Sociology में आ, क्या है, ह्यूमन की स्टडी हो रही है बेसिकली। जहाँ भी ह्यूमंस की स्टडी हो रही है, ह्यूमंस के बारे में स्टडी हो रही है, तो वहाँ पे psychology बहुत ज़्यादा रिलेटेड है, है ना। Then next आ जाता है हमारा Philosophy. सो Philosophy में क्या आ जाता है, हमने स्टार्टिंग में चैप्टर में पढ़ा था कि Philosophy से ही psychology आया है, है ना। सो psychology को पहले Philosophy समझा जाता था, क्योंकि Philosophy का क्या काम होता है, हम जो ह्यूमंस हैं हमारी एग्जिस्टेंस का रीज़न निकालना, ह्यूमंस क्यों एग्जिस्ट करते हैं, उनका लाइफ का क्या गोल होता है, उनका नेचर ऐसा क्यों होता है। सो Philosophy में ये सब चीज़ें होती हैं, कुछ ना कुछ थ्योरीज बनाने की कोशिश करी जाती है और हमारे बिहेवियर ऐसे क्यों होते हैं उसके ऊपर कुछ ना कुछ बातें होती हैं। सो uh, बेशक उसका एक्सपेरिमेंट प्रूफ ना हो कोई Philosophy में, लेकिन psychology में एक्सपेरिमेंटली भी प्रूफ करते हैं ये सब चीज़ें। तो Philosophy एक तरह से मदर है psychology की और Philosophy से ही psychology निकल के आया है, है ना। Then next है हमारा Economics. सो Economics में कैसा यूज़ है psychology का? Economics में हम कंज्यूमर बिहेवियर के बारे में ज़्यादा पढ़ते हैं, इसमें हम कंज्यूमर पे ज़्यादा फोकस करते हैं, मार्केटिंग पे ज़्यादा फोकस करते हैं, ठीक है। और कैसा बिहेवियर होगा कंज्यूमर का पैसे से रिलेटेड होता है। तो फाइनेंस में आ, कैसे सेविंग करेंगे, कंज्यूमर किस तरह की सेविंग आ, उनको हाइप करेगी, कैसी स्कीम्स हमें निकालनी चाहिए जो साइकोलॉजिकली अट्रैक्ट करे कंज्यूमर्स को। तो आ, क्योंकि Economics भी कंज्यूमर बिहेवियर पे डिपेंडेंट है और बिहेवियर जो है वो psychology का ही पार्ट है, इसलिए ये psychology से कोरिलेटेड है, ठीक है।
Then next है हमारा law and crimin criminology. Law and criminology क्यों? क्योंकि लॉ एंड Criminology किसकी वजह से बनाए गए हैं? ह्यूमन बिहेवियर की वजह से, ठीक है। सो क्राइम जो है वो क्या है? जो अनएडेप्टेड ह्यूमन बिहेवियर होता है, ठीक है। जब ऐसा ह्यूमन बिहेवियर होता है जो कि एक्सेप्टेबल नहीं है, तो बिहेवियर एक तरीके से क्राइम है यहाँ पे, ठीक है। तो अगर बिहेवियर पे स्टडी करनी है, क्राइम पे स्टडी करनी है, तो Criminology करनी है, जिसमें ये जानना है कि इसने इस तरह के का आ, मतलब इस तरह का क्राइम क्यों किया। एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ पे एक, आ, जैसे कोई बहुत बड़ा मर्डरर है तो Criminology में स्टडी करी जाती है कि जब वो ऐसे करता है तो उसे कुछ क्यों फील नहीं होता, ठीक है, वो इस तरीके से बिहेव क्यों करता है, उसका माइंडसेट ऐसा क्यों है। तो हम क्या स्टडी कर रहे हैं यहाँ पे, उसकी Psychology तो स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। फिर लॉ में क्या डिसाइड किया जाता है, अगर कोई इस लेवल का क्राइम करता है तो उसको किस तरह की पनिशमेंट देनी चाहिए कि उसको फ़र्क पड़े, ठीक है। और अगर उससे कोई कम लेवल का क्राइम करता है तो उसके लिए कैसी पनिशमेंट होनी चाहिए। और अगर कोई जैसे बच्चा है 18 साल से छोटा है, अगर वो कोई क्राइम करता है तो उसके लिए कैसी पनिशमेंट होनी चाहिए, ठीक है। तो लॉ और Criminology जो है वो पूरा ही एक तरीके से बिहेवियर को कंट्रोल करने की कोशिश की जाती है यहाँ पे। तो ह्यूमन बिहेवियर आ गया तो Psychology तो आप ले ही रहे हो साथ में, है ना। Then next जो है वो है Mass Communication. तो इसमें क्या होता है, जैसे आप कम्युनिकेट कर रहे हो किसी को अपनी बात, तो जैसे आजकल वोटिंग वगैरह के लिए बहुत ज़्यादा प्रमोशंस हो रहे हैं, फ़ोन आते हैं आपको पर्सनली, तो कम्युनिकेशन ऐसे क्यों करते हैं? आपको टीवी में कम्युनिकेशन के थ्रू प्रोडक्ट्स बेचते हैं, ठीक है। तो वो लोग खाली इस तरह से ही आ, मतलब एडवर्टाइजमेंट नहीं बनाते हैं कि बस बोल दिया और बिक जाएगा। वो बहुत ज़्यादा ह्यूमन बिहेवियर और ह्यूमन Psychology पे स्टडी करते हैं कि किस तरह की ऐड करी जाए कि लोगों की अटेंशन कैच करे, ठीक है, और कैसे दिखाया जाए मीडिया में कि इन्फ्लुएंस हो जाए लोग देख के कि आ, उसकी बातों में आ जाएं, ठीक है। किस तरह के स्लोगन्स बनाए जाए, किस तरह के एक्टर्स को यूज़ किया जाए और कैसी इमेज दिखाई जाए कि लोगों के ऊपर उसका असर पड़े और ना चाहते हुए भी लोग उसे ख़रीद लें, ठीक है, और उसे आ, मतलब वोट करने पे मजबूर हो जाएं लोग। तो इन सब में कम्युनिकेशन में भी आ, मास मतलब बहुत सारे लोगों को कम्युनिकेट करते हैं यहाँ पे, टीवी के थ्रू, रेडियो के थ्रू, इंटरनेट के थ्रू। तो इसमें भी एक तरह एक तरह से Psychology का बहुत यूज़ करते हैं यहाँ पे भी, ठीक है। Then next हमारा है music and fine arts. So music therapy अगर आपने सुना हो तो म्यूज़िक का भी बहुत बड़ा यूज़ है थेरेपी में। जैसे कोई बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में है, टेंशन में है, तो म्यूज़िक उसको हेल्प करता है स्ट्रेस से बाहर आने के लिए, ठीक है। और स्ट्रेस एंग्जाइटी किसका पार्ट है? Psychology का ही पार्ट है, तो ह्यूमन बिहेवियर का पार्ट है। और म्यूज़िक जब बनाते हैं तो कोई म्यूज़िक ऐसा होता है जो हमें बहुत सूदिंग लगता है, कोई ऐसा होता है जो हमें बहुत हार्ड लगता है, ठीक है। और हम कभी कभी हार्ड म्यूज़िक सुनना पसंद करते हैं किसी जगह पे, और किसी जगह पे जैसे हम रेस्टोरेंट में खाते हैं तो वहाँ पे बहुत सॉफ्ट म्यूज़िक सुनाई पड़ता है हमें। तो जो म्यूज़िशंस को म्यूज़िक बनाने के लिए ना ये जानना बहुत ज़रूरी होता है कि आ, मुझे अभी आ, मतलब किस तरह का म्यूज़िक बनाना है लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए अपनी तरफ, ठीक है, और लोगों को म्यूज़िक अच्छा कैसे लगे। तो वो लोग ये स्टडी करते हैं कि आ, कैसे मतलब म्यूज़िक अच्छा लगेगा, कैसा म्यूज़िक किस एज को अच्छा लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे एज वाइज भी हो जाता है इसमें, जैसे ओल्ड एज को अगर टारगेट कर रहे हैं वो, तो उनके लिए कैसा म्यूज़िक बनाना चाहिए, बेबीज़ को टारगेट कर रहे हैं तो उनके लिए कैसा म्यूज़िक होना चाहिए, ये सब होता है इसके अंदर। देन है architecture and engineering. So architecture किसके लिए बनाए जाते हैं? लोगों के रहने के लिए, उनको दिखाने के लिए मतलब बनाया जाता है। तो जैसे घर अगर कोई बना रहा है तो घर में किस तरीके से कौन सा रूम कहाँ हो, किसको कैसे कंफर्टेबल लगेगा, कि कहाँ पे बाथरूम हो, कहाँ पे किचन हो, एंट्रेंस के सामने क्या चीज़ हो, तो ये सब किसके अकॉर्डिंग सोच के डिसाइड होता है? हमारे कंफर्ट के अकॉर्डिंग ही तो होता है ये सब। और हमारा कंफर्ट जो हमारे माइंड से रिलेटेड है, हमारे बिहेवियर से रिलेटेड होता है। तो Engineering अगर हो, Engineering अगर हो किसी चीज़ की, जैसे हमें कोई प्रोडक्ट बनाना है, कोई प्रोडक्ट की Engineering Engineering हो गई, जैसे ऑटोमोबाइल्स Engineering हो गई, तो ऑटोमोबाइल्स बना रहे हैं, तो यहाँ पे हम एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे ऑटोमेटिक कार्स आ गई हैं तो उनमें गियर्स हटा दिए हैं। तो ये क्यों किया? क्योंकि उन्होंने साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स रीड किए हैं लोगों के, कि उन्हें गियर लगाने में प्रॉब्लम आती है, तो ऐसे कार मतलब जो है निकाल दो जिसमें ऑटोमेटिक गियर वगैरह हो। तो अब तो आ, मतलब ऐसी कार्स भी आ गई हैं जो ऑटोमेटिक चलती हैं, तो वो सब किस लिए किया जा रहा है? इतना ज़्यादा जो अपडेशन हो रहा है, एडवांसमेंट जो हो रहा है, ये सब क्यों कर रहे हैं वो? वो इसलिए ताकि आपको और इजी कंफर्टेबल मतलब चीज़ें मिलें, ठीक है। तो वैसे चाहे वो आपको पर्सनली नुकसान कर रही हो, लेकिन मीडिया का यूज़ करके और आपको इन्फ्लुएंस करके आपके बिहेवियर को और आपके मतलब वीकनेस को कैच करके उसी के ऊपर काम करके ऐसे दिखाया जाता है कि वो चीज़ें आपको अच्छी लगना शुरू हो जाती हैं, है ना। तो Psychology का यूज़ करके ये सारी फील्ड्स ना मतलब कई बार कोशिश करती हैं कि लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, बट कई बार उनका मिसयूज़ भी हो जाता है कि उससे कैसे अपने आप को ज़्यादा प्रमोट किया जाए, अपना प्रोडक्ट ज़्यादा बेचा जाए, ठीक है। सो यहाँ पे बुक में तो यही सारे disciplines थे, बाकी इनके अलावा और भी disciplines हैं, आप देखना चाहो तो देख सकते हो। देन सो आज के लिए बस इतना ही, यहीं पे हमारा टॉपिक ख़त्म होता है। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। And yeah please if you like my videos then subscribe my channel and share it with others also, and thank you.